नमस्कार, आप देख रहे हैं VIRAT 24 NEWS. मैं हूं आपके साथ हिना। खबर देहात से है, जहां फर्जी रजिस्ट्री के आरोप में भाजपा नेता के बेटे सहित 3 के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर फर्जी तरीके से जमीन की रजिस्ट्री कराने के मामले में आखिरकार देहात थाना पुलिस ने भाजपा नेता व पूर्व मंडी अध्यक्ष मनीराम तिवारी के बेटे अरविंद तिवारी सहित 3 लोगों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है। न्यायालय के हस्तक्षेप के बाद पीड़ित पक्ष को घटना के 1 साल बाद न्याय मिल चुका है। न्यायालय के हस्तक्षेप के बाद पीड़ित पक्ष को घटना के 1 साल बाद न्याय मिल सका है। पुलिस ने तीनों आरोपियों के खिलाफ धोखाधड़ी करने के मामले में धारा 420, 467, 468, 470, 471 के तहत मामला दर्ज किया है। दरअसल 2 दिन पहले न्यायालय ने भाजपा नेता व पूर्व मंडी अध्यक्ष मनीराम तिवारी के बेटे अरविंद तिवारी सहित 3 लोगों के खिलाफ मामला दर्ज करने के निर्देश दिए थे। मामले की शिकायत रामबाई पत्नी सीताराम यादव निवासी बड़ा गांव खुर्द ने न्यायालय में की थी। मामले की शिकायत रामबाई पत्नी सीताराम यादव निवासी बड़ा गांव खुर्द ने न्यायालय में की थी। केस की सुनवाई के बाद मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट सपना पोर्ते ने फैसला सुनाया था, जिसमें अरविंद पिता मनीराम तिवारी, रहीस पिता मजीद खान और भुमानी दास पिता बदली अहिरवार के खिलाफ धारा 156 के तहत अनुसंधान कर अभियोग पत्र प्रस्तुत करने के लिए देहात थाना प्रभारी को निर्देशित किया गया था। शिकायतकर्ता रामबाई यादव ने बताया कि 2 दिसंबर 2021 को अरविंद तिवारी सहित तीनों आरोपियों ने मेरे नाम का फर्जी आधार कार्ड बनवाकर किसी अन्य महिला को रजिस्ट्रार कार्यालय में ले जाकर मेरी जमीन की रजिस्ट्री करा दी थी। आरोपियों ने मेरी खसरा नंबर 263/1 रकबा 2.363 आरे जमीन फर्जी तरीके से अरविंद पिता मनीराम तिवारी के नाम कर ली थी। फर्जी तरीके से अरविंद पिता मनीराम तिवारी के नाम करा ली थी। इस फर्जीवाड़े में गवाही के तौर पर हरीश पिता मजीद खान और भुमानी दास पिता बदली अहिरवार ने अपने आधार कार्ड लगाए थे। फर्जी रजिस्ट्री की जानकारी लगते ही रामबाई यादव ने परिवर्तन पर रोक लगाने के लिए तहसीलदार को ज्ञापन भी सौंपा था। पीड़ित पक्ष के अधिवक्ता नेत्र प्रकाश शुक्ला ने बताया कि न्यायालय ने इस मामले में अरविंद तिवारी, रईस खान और भुमानी दास अहिरवार को फर्जीवाड़े का दोषी मानते हुए देहात थाने को मामला दर्ज करने के लिए निर्देशित किया था। न्यायालय ने उक्त प्रकरण आपराधिक पंजी व CIS में दर्ज कराने के निर्देश दिए हैं।